तो चलिए इस वीडियो में सीखते हैं at, on, in में डिफरेंस क्या है और कहाँ पर prepositional error बनती है जब हम इनका यूज़ करते हैं, कौन से वो पॉइंट है जो हमें कंफ्यूज करते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक बिना स्किप किए हुए देखें ताकि आपको अच्छे से डीपली नॉलेज मिले और ताकि आपका जो नॉलेज है ऊपर से बाउंस ना हो पाए और आपके दिमाग में जाए। इसीलिए चलिए शुरू करते हैं। At, on, in शॉर्ट में करते हैं, तीनों में डिफरेंस देखते हैं और ध्यान से सुनते हैं। देखें इस टेबल के माध्यम से करते हैं। एट का इस्तेमाल हम एग्जैक्ट पॉइंट के साथ करते हैं। Exact point of time, exact place होता है, जैसे corner, at the corner, at the noon, at the midnight, क्योंकि ये एग्जैक्ट टाइम है, शॉर्ट पीरियड है। लॉन्ग पीरियड के लिए पूरा दिन का लंबा समय है तो उसके साथ हम इन लगाते हैं, in the morning, in the evening, in the afternoon, लंबा पीरियड है। और इसके अलावा on का इस्तेमाल हम सरफेस जहाँ होता है उसके ऊपर चीज़ें जब टच हो रही होती है, स्टैटिक में होता है, तो उस कंडीशन में हम on लगाते हैं। और at का इस्तेमाल और कहाँ होता है, डायरेक्टेड टुवर्ड एंड एक्टिविटी, जब कोई एक्टिविटी हम कर रहे हैं और उस एक्टिविटी का इशारा किसी की तरफ हो तब हम at लगाते हैं। जैसे she is laughing at me, वो मेरी त, उसका हंसने का इशारा, उसके काम करने का इशारा किसकी तरफ है, मेरी तरफ है, तो वहां पर at लगा रहे हैं, क्योंकि उसके काम करने का इशारा किसी एक की दिशा की तरफ है, वहां at लगता है। ओके, तो इन अब आगे करते हैं। इन का यूज हम कहाँ करते हैं, इनसाइड, स्टैटिक और ऑलरेडी पहले से ही अंदर है। कोई चीज़ स्टैटिक है, कोई चीज़ अंदर है या चारों तरफ से कवर्ड है, कोई चीज़ उसके अंदर पहले से मौजूद है, तो उस कंडीशन में हम इन का इस्तेमाल करते हैं। In the room, जैसे रूम है, चार चारों तरफ से ढका है, कोई चीज़ उसके अंदर पहले से मौजूद है, तो वहाँ हम इन लगाते हैं। ओके, अग, और यहाँ पर on कहाँ, जब वो सरफेस पर कोई चीज़ टच हो रही हो, स्टैटिक में हो। ओके, तो नेक्स्ट चलते हैं। At का इस्तेमाल सेलिब्रेशन ऑफ द डे, जब किसी दिन का डे का, डे और डेट के साथ at लगाया जाता है। किसके साथ, डे और दिन के साथ, डेट, डेट और दिन के साथ at लगता है। और, और स्पेशल डे के साथ, स्पेशल डे के साथ on लगता है। और यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, जब सेलिब्रेशन डे और जब सेलिब्रेशन डे कैसा हो, लंबा हो, लंबा सेलिब्रेशन पीरियड हो, तब हम at लगाते हैं। और लेकिन जब एक स्पेशल डे और दिन की डेट की बात करें तब on लगता है। समझ में आई? ओके, तो क्या बात कर की हमने यहाँ पर, जब छुट्टियां हो, हॉलीडेज हो या फंक्शन हो, सेलिब्रेशन हो, जब वो सेलिब्रेशन लंबा चलता हो, लंबे दिनों के लिए, ज़्यादा दिनों के लिए चलता हो, या उस सेलिब्रेशन फंक्शन का नाम नहीं दिया हो तो तब हम at लगाते हैं। जब वो स्पेशल दिन एक दिन में चलता है, स्पेशल एक ही तिथि में, एक ही डेट में चलता हो, तब हम on लगाते हैं। ओके, इसके बाद चलते हैं, जब स्मॉल टाउन हो, विलेज हो, स्ट्रीट हो, पॉइंट ऑफ प्लेस हो, टाइम हो, या किसी का एड्रेस बताया हो, ईमेल एड्रेस बताया हो, तब हम at लगाते हैं। और बड़ी बड़ी सिटी के लिए, कंट्री के लिए, स्टेट के लिए या बड़ी कॉलोनी के लिए, फेमस कॉलोनी के लिए हम in लगाते हैं। ओके, और जब इन्वेंशन वाली चीज़ें हो, गैजेट्स हो, जब हम उस पर एंगेजिंग में हो, एक्टिविटी कर रहे हो, तब हम क्या लगाते हो, तब हम लगाते हैं on, on the TV, on the laptop, on the mobile. Okay, तो अब देखते हैं नेक्स्ट, at, in और on कहाँ लगता है। और जनरल कंडीशन में at लगेगा जब कोई जनरल सी कंडीशन है, मतलब बड़े लेवल में वो फेस्टिवल हो रहा है, बड़े लेवल में वो सेलिब्रेट हो रहा है, जनरल सी बात कर रहे हैं, तब at लगता है। लेकिन जब स्पेसिफिक कंडीशन हो, सिर्फ एक दिन एक डे की बात करें, तब हम क्या लगाते हैं, on लगाते हैं। तो ये चीज ध्यान रखनी है। नेक्स्ट देखते हैं और क्या डिफरेंस है। इस केस को समझते हैं और देखते हैं हम prepositional error भी कर सकते हैं जब ये कंडीशन आती है। In the morning, in the afternoon, कैसी कंडीशन है, जनरल कंडीशन है। In the morning, in the afternoon, क्यों? क्योंकि जनरल कंडीशन में जब लॉन्ग पीरियड होता है, एक पार्ट ऑफ डे होता है, एक दिन का पूरा आधा हिस्सा होता है, in the morning, in the afternoon, तो लॉन्ग पीरियड के लिए हम in लगाते हैं। लेकिन कई बार हम क्या करते हैं, on the morning लगाते हैं। On the morning किस कंडीशन में लगता है, हमने पीछे देखा, क्या देखा, जब एक स्पेशल डेट की बात करते हैं, डेट की बात करते हैं तो हम on लगाते हैं। तो जब यहाँ इस कंडीशन में क्या हो रहा है, इस कंडीशन में the plane left, the plane left the airport on the morning of June two thousand twenty June two thousand eighteen, मतलब यहाँ एक स्पेशल मॉर्निंग की बात कर रहे हैं। और एग्जैक्ट और स्पेशल मॉर्निंग कौन सी है, morning of two twenty June two thousand eighteen. एक स्पेशल दिन की यहाँ तारीख मेंशन की गई है। क्या मेंशन की गई है, तारीख। जब मॉर्निंग के साथ उसकी डेट मेंशन की गई हो, जब in the on the morning, जब मॉर्निंग मॉर्निंग इवनिंग आफ्टरनून के साथ क्या किया गया हो, डेट मेंशन की गई हो, या एग्जैक्ट जो महीना डेट मेंशन की गई हो, तो वहां हम क्या करते हैं, एग्जैक्ट डेट मेंशन की गई हो तो on the morning करते हैं। ओके, अगर डेट मेंशन नहीं है तब ये common है, तब ये जनरल है, तब हम in the morning in the afternoon करते हैं। Clear, got it.
यहाँ देखते हैं in the night. In the night एक कैसा है, स्पेशल चीज है, एक पर्टिकुलर नाइट की बात करते हैं, पर्टिकुलर नून की बात करते हैं, पर्टिकुलर मिड नाइट की बात करते हैं। जब in the midnight, in the noon, in the night, ये पर्टिकुलर है, ये जनरल केस नहीं है, क्योंकि जनरल केस में हम क्या लगाते हैं, एट लगाते हैं, at night, at mid point, at midnight, at noon. क्यों? क्योंकि जनरल केस में हम ये फिक्स, अ, स्पेशल टाइम है, छोटा सा पीरियड है टाइम का, एग्जैक्ट पॉइंट ऑफ टाइम है, इसीलिए एट लगाते हैं। और जनरल केस में नाइट के साथ एट लगता है। लेकिन जब स्पेशल नाइट की बात करें, स्पेशल नून की बात करें, स्पेशल मिड नाइट की बात करते हैं, तब हम इन लगाते हैं। जैसे स्पेशल स्पेसिफिक केस में क्या करते हैं, इन लगाते हैं। आई वॉज वरीड, मैं बहुत चिंतित था। कब चिंतित था? I was worried in the night, in the night. अब जब नाइट के साथ इन लगा होगा तो समझ लेना वो कोई जनरल नाइट नहीं है, कोई आम जो रोज नाइट आती है, रोज मिड नाइट, मिड नाइट आती है, रोज नून आता है, तो वो जनरल वाला केस नहीं होगा। तो वो कोई स्पेशल एक नाइट की एक, यहाँ पर इस सेंटेंस के अंदर उस रात की बात हो रही है जो प्रॉब्लम देने वाली रात थी, या जब प्रॉब्लम आई थी तो मैं टेंशन में जागा था, उस रात की बात मैं कर रहा हूँ। तो ये मतलब स्पेशल रात की बात करें, ये आम जो रात जैसे हम रोज सोते हैं, at night she goes to bed after dinner at night, वो तो सब करते हैं कि डिनर के बाद सब बाद में क्या कर जाते हैं, सो जाते हैं, रोज की बात है। लेकिन नीचे वाले सेंटेंस एक स्पेशल है, क्यों? क्योंकि जब वो ये बात कर रहा है अपनी रात की, तो उस रात की बात कर रहा है जब प्रॉब्लम के कारण वो चिंतित हो गया था या सो नहीं पाया था। समझ आई? तो इस तरह से ये चीजें हैं। जब स्पेशल बात आती है या इन द नाइट होगा तो मान लेना, समझ लेना कि वो स्पेशल है। ये सेंटेंस का सेंस समझ लेना कि क्या ये एक स्पेशल नाइट की बात कर रहे हैं या फिर जनरल सी नाइट की बात कर रहे हैं। अगर हम ब्लैंक की बात करें, अगर ये मान लो हमारे पास क्वेश्चन आता है he goes to bed after dinner dash night, अगर ये क्वेश्चन आता है डैश नाइट, तो यहाँ पर, यहाँ पर कैसा है, ये डैश नाइट होगा और यहाँ पर ये, यहाँ पर भी डैश कर दो नीचे, आई वॉज वरीड। तो यहाँ पर हमारे पास सेंस समझना होगा, क्या समझना होगा, sense. She goes to bed after dinner, वो रोज वो जाती है डिनर के बाद, कहाँ जाती है, सोने, कब, कब, रात को। तो ये जनरल सी नाइट की बात है, तो ये सेंस समझना कि जनरल नाइट है तो एट लगाना है। तो यहाँ आई वॉज वरीड, At night, at the night because of my problem. अगर हम at the night बोलेंगे कि मैं तो, फिर क्या सेंस निकलेगा इसका? ये सेंस निकलेगा कि मैं तो, मैं चिंतित रहता था कब? अपनी प्रॉब्लम की वजह से रोज नाइट को। ये तो जनरल रोज ही क्या, वो क्या रोज चिंतित रहता है? नहीं। तो इसका मतलब यहाँ पर वो चिंतित था एक रात को, एक स्पेशल रात को। तो यहाँ पर in the night की बात करेंगे। ओके, in the night. तो इस तरह
अब यहाँ बात कर रहे हैं don't use in at on. In at on का यूज हमने कहाँ नहीं करना है, कहाँ नहीं करना है। Every Sunday, every July, last summer, मतलब जहाँ पर किसके साथ, जहाँ पर एवरी वर्ड होगा, एवरी वर्ड होगा, एवरी वर्ड से पहले हम यहाँ पर ना तो इन लगाते हैं, ना एट लगाते हैं, ना on लगाते हैं। ओके, तो जैसे यहाँ संडे की बात है तो संडे के साथ यहाँ पर क्या आना था? ऑन संडे आना था। क्या आना था? ऑन संडे। क्यों? क्योंकि ये स्पेशल डे है, एक दिन का नाम है, दिन के नाम के साथ डे और डे और डेट के साथ हम क्या लगाते हैं? On लगाते हैं। तो on every, on every Sunday आना था, लेकिन यहाँ पर हमने क्या करना, एवरी वर्ड आ चुका है तो यहाँ पर एवरी के साथ on नहीं लगेगा, यहाँ पे नहीं लगेगा। यहाँ महीना है, महीने का नाम है, महीने के नाम के आगे क्या लगना था? इन लगना था, in नेक्स्ट जुलाई। तो यहाँ पर इन यहाँ पर नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर नेक्स्ट लगा है, नेक्स्ट के आगे हम इन नहीं लगाते हैं। लास्ट समर, ये भी इन लगना था, लेकिन यहाँ पर भी लास्ट लगा है तो इन हमारा नहीं लगेगा। ओके, तो यहाँ इन वर्ड के आगे हमने इन यूज नहीं करना है।
फिक्स टाइम का यूज होता है at के साथ, क्यों? और इस वॉच का संबंध है at के साथ। Twelve o'clock, two o'clock, three o'clock, छः बजे, सात बजे, नौ बजे, आठ बजे, तो इस तरह से जो बजे और ओ क्लॉक का टाइम है उसके साथ at लगता है। At four o'clock, at six o'clock. Okay, तो उसके बाद चलते हैं on की तरफ। On और in का रिलेशन कैलेंडर के साथ है। कैलेंडर के साथ कैसे है? क्योंकि कैलेंडर के अंदर जो डेट और डे होते हैं, तारीख और दिन होते हैं, वो on को रिलेट करते हैं। ओके, और जो in होता है इसका संबंध कैलेंडर के अंदर ईयर है, कैलेंडर के अंदर ईयर्स है और मंथ्स है और हफ्ते हैं, वीक्स हैं, क्योंकि ये लंबा टाइम है, सेंचुरी है, लॉन्ग पीरियड, साल, महीना और सेंचुरीज और वीक, वीक, इसका संबंध इनके साथ है। तो in the morning, in the evening, या फिर, या फिर in July, in August, in 2018, तो इसके साथ इन लगता है। ओके, तो बाकी जो एग्जैक्ट स्पेशल टाइम है होता है एक स्पेशल डेट होती है, on birthday, on 2007, on 15 August.
Date और डे के लिए on लगता है, जैसे on 15 अगस्त, on 22 दिसंबर, तो एग्जैक्ट जो डे होगा on birthday, on Diwali, on Diwali जब एक on Diwali day, on new year day, तब on लगेगा। लेकिन लंबा टाइम होगा हॉलीडे का तो हम at लगाते हैं। on दिवाली पर हम क्या करते हैं, वाइट वॉश करते हैं, पूरे हफ्ते में वाइट वॉश करते हैं, तब at दिवाली आएगा। तब क्या आएगा, at दिवाली। जब एक दिवाली जिस दिन कैंडल जलाते हैं उस दिन on दिवाली आएगा। ओके, तो इस तरह से जब लंबी छुट्टियां हैं, लंबी छुट्टियों के लिए at लगता है और एक स्पेशल दिन के लिए on लगता है। That was the difference. और अगर आप डिटेल में at, in और के बारे में जानना चाहते हैं, डिटेल में सीखना चाहते हैं, तो इसकी पीछे वीडियो बनी है, प्लेलिस्ट में जाइए और नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिए हैं, तो आप डिटेल में इनको सीख सकते हैं और इनके हर रूल को जान सकते हैं। ओके, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, शेयर करें उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है, और रेड बटन आपकी राइट साइड में है उसको क्लिक करें और प्रेस करें bell icon. Thank you so much.